नमस्कार फैंट्स मेरे नाम बवली उर्मा पीपर है कर में आपका स्वाग गयता है जो आज देखने वाले है वो अपना बहुत ही इंपोटेंट क्योशन हो जाता है क्योशन नंबर हो जाएगा अपना 25 ठीक है क्योशन नंबर 25 है हिस्ट्री सैकेंड समिस्टर वालों के यह मुगल सामराज से हो जाते है ठीक है आप कहां तक पहुंच चुके हैं तो मुगल समराज के ट्रिक होती है, सभी साज़ब को याद करने की, वह कौन सी होती है, याप को बहुत बार बता रखी है, कौई भाज सब होती है, कौन भाज सब, B से बाबर, H से हमायू, A से अकबर, J से जहांगिर, S से साघाँ, फिर उसका बेटा आता है A से औरंग जेब एके, और B से हो जाएगा बहादुर सहाज जफर तो बहाद सब तो यहाँ पर A जो है हम क्या देख रहे हैं औरंग जेब को देखते हैं और यह कौन से नमबर का सासा को जाता है छटे नमबर का सासा को जाता है ठीक है औरंग जेब को यहाँ पर हम देख रहे हैं या फिर औरंग जेबी की दच्छन निती की समीच्छा केजिए और इसके परिणामों के प्रिकास डालना है, इसके परिणामों के आपके आरे में बताना है कि क्या क्या परिणाम रहे थे, तो बात करते हैं, सबसे पहले उत्तर डालते हैं, उसके बाद एक बॉक्स मनाते हैं, आपको हमने बता रहा है सब कुछ ठीक है अगर वीडियो नहीं देखो तो बिल्कुल देख लेना बॉक्स में क्या होता है जो भी इसके बारे में लिखे हमें याद है वो सारा के सारे लिख देते हैं उससे ऊपर क्या लिखते हैं सभी सास्तों के नाम जो मुगल समराज के हो तो यहाँ पर सारे डाल देना है उसके बाद में औरंग जेब के बारे में जो कुछ पता है वो नीचे डाल देना है ठीकी बॉक्स में उसके बाद थियोरियो को स्टार्ट करना है लिखना तो बात करते हैं औरंग जेब की दच्छनितिक और धार्मिक दोनों था राजनिति करनी भी थी और आपको पता है जो औरंग जीब है वो एक धरन से लेटे बहुत मानता था अपने बहे दच्छिड के राज्यों को समाप्त करके मुगल सामराजी का बिस्तार करना चाहता था तो दच्छिड भारत है बहाँ पर बहुत सारे सामराज हुआ करते हैं महार और मराठा वगएरा हैं और भी हो जाते हैं ठीके सिया वगएरा हो जाते हैं तो उनको समाप्त करके अपने सुन्नी बंस को सुन्नी एक मुसल्मानी एक बोती ठीके सुन्नी समराज को ये विस्तार करना चाहता था मतलब मुगल समराज का विस्तार करना ये चाहता था उसका विस्वास था कि दच्छिड के राज्यों को समाप्त किये बिना मराठो की सक्ती का दमन करना असंभव है कि जब तक हम जो दच्छिड भारत है जब तक हम दच्छड भारत पर या दच्छड राज्यों पर विजय प्राप्त नहीं कर लेते तब तक हम क्या करेंगे एक प्रिकार से हमारा जो सल्तनत है जो मुगल संतनत है वो प्रिकार से सेफ नहीं है संभव नहीं है ठीक है दमन करना संभव नहीं था आगे औरंग जेव उने दच्छडी राज्यों के राजां दोरा मुगल सामराज की अधीनता सुईकार कर लेने मात्र से संतोस नहीं किया बलकि उसने उस राज्य के सोतंत्र अस्तित्व को नश्च करके उसको मुगल सामराज में सामिल करने की योजना बनाई कि भई जो दच्छड भारत के राजा हैं उनको वहीं पर सुधीन नहीं करना है उनको पकार से अधीनता सुईकार नहीं करवानी है उनके राज को खतम करके मुगल सामराज में मिलाना ही मिलाना है तो इन्होंने क्या बनाई योजना बनाई जो पहली योजना अपनी हो जाती ह बहे हो जाती है बीजा पुरपर अधिकार कौन सा बीजा पुरपर अधिकार अपना देखने को मिलता है ठीक है जैसे की औरंग जेप अपने सासन काल के प्रारंबिक 25 बरसों में उत्तर भारत की राजधानी में ब्यस्त था जो उत्तर पड़ता है उत्तर भारत बहां की राज सरदारों को सौब दिया मुगल सेना ने सरव प्रिथम बीजापुर राज पर अधिकार करने के लिए सन 1965 से 1966 भी में राजपूत राजा जैसिंग के नितब में प्रयास किया कहां पर बीजापुर में कौन भेजता है बीजापुर में औरंग जिब किसे भेज रहा है राजा ज नेसिंग के नितब में सेना भेज रहा है कहां पर बीजापुर में कि तु मॐसे चिंटु है सफलता प्राप्त नहीं हो सकी इसी बीच बीजपुर के सासक आदिलसहा-दुतिये की म्रत्यू हो गई जो बीजापुर का सासक हो जाता है आदिल साथ होती है उसकी क्या हो जाती है यहाँ पर म्रत्य हो जाती है म्रत्य हो गई और उसके बाद उसका चार बरस का पुत्र होता है कौन चार बरस का पुत्र होता है सिकंदर आदिल साहा कौन सिकंदर आदिल साहा होता है किसका आदिल स पुतर होता है चार बर्स का उता है सिकंदर आदिल सह। मिज़ापुर का सासक बना चार बर्स का पुत्र था जो मिज़ापुर vibrations के शाक मत Corinth का मेने मोगल सेना अपने बिद्रोही पुत्र अकबर औरंग जेवी का एक पुत्र होता है बहुत थ्यानक ना कि औरंग जेवी के पुत्र का नाम क्या था औरंग जेवी के पुत्र का नाम क्या हो जाता है तो बह हो जाता है अकबर क्या हो जाता है औरंग जेवी के पुत्र का नाम हो जाता है अ गेर लिया 18 महां के निरंतर घेरे के बाद कि सितंबर 1686 में कब सितंबर 1686 में कि बीजापुर ने आत्म समरपड कर दिया जो बहा का सासक था चार बरसी ये सासक शिकंदर आदल सहा उसने क्या कर देता है उसका जो पति बगएरा होते हैं वैसे हाँ पर आत्म समरपड कर देते हैं औरंग जेब ने बीजापुर के सासक को गद्धी से हटा कर पैंसन देना सुईकार किया कि भी आपको पैंसन दी जाएगी आप सास पर नहीं बैठोगे इसी बरसी बीजापुर राज को मुगल सामराज में समल कर लिया गया अब दूसरा हो जाता है गोल कुंड़ा पर अधिकार यहां पर औरंग जेब क्या करेगा गोल कुंड़े पर अधिकार करने की योजना बनाएगा जैसे कि गोल कुंड़ा का सासक अबुल हसन सिया होता है ध्यान रखना जो औरंग जेब होता है वो कौन होता है बेवक सुन्नी होता है कौन सुन्नी होता है मगर यहाँ पर सिया देखने को मिल जाता है और यह अपनी जाती से अलाबा हिंदू अगर कोई फिस जाती होती है ठीक है उससे क्या करता है यह एक प्रकार से घिर्णा करता है ठीक है तो यहाँ पर कौन है सिया देखने को मिलते है इसलिए यहां पर आक्रमन करता है जैसे कि गोल कुंडा का सासक अबुल हसन सिया मत का मानता है सिया को मानता है ठीके सिया को मानता है इसलिए वै औरंग जेब का बिद्रोही था औरंग जेब भी उससे घिरना करता था इसी लिए उसने गोल कुंडा पर आक्रमण करने के लिए सहजादा सहजादा शहा आलम को कौन था सहजादा शहा आलम को सन 1685 में ध्यान रखना है उसका पुत्र होता है सहा आलम इसके पुत्र का ही नाम है सहा आलम सन 1685 में सेना सहित भेजा क्या करता है सेना सहित सहा आलम जो ह होता है बह पहुंच जाता है कहां पर गोल कुंडा ठीक है सहित भेजा अबुल हसन ने भैबीत होकर गोल कुंडा के किले में सरली कहां पर गोल कुंडा के किले में किले में सरली सहा आलम और अबुल हसन के मद एक संदी हुई किन्तु औरंग जेब ने इस संदी को स्विकार न ताकि से गोल कुंडा के किले को जीतने में सफल हो गया, गोल कुंडा को मुगल सामराज में सामिल कर लिया गया और बहां का जो सासक था उसे मार दिया गया, आगे बढ़ते हैं नेक्स जो देखने को मिलता है, वो हमें मिलता है, सिवाजी से संगर्स देखने को मिलता है, बहुत है इंपोटेंट है, यहां से आपके कंप्रेड एक्जाम में भी क्योशन पहुचाते हैं, तो बात करते हैं, औरंग जेवी के समय में दच्धभारत में मराठो की सक्ति का महाराथा सत्तियों का मराथा राज्य के संस्थापक सिवाजी थे सामने मराठो की सक्ति को कुचलने की कठिन समस्या थी उसने इस कारे के लिए कौन भेजा था शाइस्ता खां ध्यानकना ये कंप्टरी एक्जाम में बहुत पूचता है कि ये बताएगा जो औरंग जेव था उसने सिवाजी के लिए सिवाजी कह सकते हैं ठीके यहाँ पर भेजा था ठीके किसको भेजा था सिवाजी के यहाँ पर तो भेजा था शाइस्ता खा के लिए complete exam में पुछाता है तो आपके exam में भी बन सकता है ठीक है तथा बाद में राजपूत राजा कौन था जै सिंग राजपूत राजा जै सिंग को भेजा सन 1666 इस भी में सिवाजी औरंग जेव में से भेट करने गए कौन गए सिवाजी जा रहे है किसे औ भाग गए या फिर बचकर भाग गए सिवाजी अपने जीवन भर मुगलों की सकती को रोकने का प्रयास करते रहे सन 1680 में सिवाजों की मित्यू हो गई जब सिवाजी की मित्यू हो जाती है तो सिवाजी के दो बेटे होते हैं एक होता है संभाजी और एक होता है राजा रा एक होता है संभाजी और एक कौन होता है राजा राम हो जाता है ठीक है तो यहां देखेंगे यह 1680 में की क्या हो जाती है सिवाजी की हो जाती है मित्यू उसके पुत्र संभाजी मराठा राज्य का सासक बना कौन बनता है जो संभाजी होता है यह छोटा पुत्र होता है संभा का अकबर का इसका अपने पुत्र अकबर का पीछा करता हुआ दच्छड भात में पहुँँचा उसने मराठा सक्टी को नश्ट करने के उद्देश से संभाजी को रاج पर आक्रमण कर दिया जाता है कण संघर्स के बाद संभाजी पराजित हो जाता है और संभाजी को किसके द्वारा औरंग जेवे के द्वारा मार दिया जाता है उसे पकड़ कर कतल कर दिया जाता है और संपूर्ड महराष्ट पर मुगलो का अधिकार हो गया यहां पर महराष्ट पर मतलब जो मराठा सक्ती हो जाती है उस पर क्या हो जाता है मुगलो का अधिकार हो जाता है जैसे ही संभाजी यहां पर मारे जाते हैं अब बात करते हैं अगले किंतु मराठा राज की पूरी तरहे नश्ट नहीं हो सका था, पूरी तरीका से नश्ट नहीं हो सका था, मराठो ने राजा राम की बिद्वा, राजा राम पहले ही खत्म हो चुके थे, राजा राम की बिद्वा पत्नी होती है, जिनका नाम होता है ताराबाई कौन जिनका नाम होता है ताराबाई के नितत में संगर्श किया यह युद्ध औरंग जेव की मत्यू तक चला इस प्रकार औरंग जेव संपूर दच्छल भारत पर अधिकार करने में सफल नहीं हो सका ठीक है तो यहां पर आपको याद अखना है सिवाजी के दो उसल के प्रकार जाती है और जो ताराबाई होती है में क्या करती है औरंग जेव से युद्ध करती है आगे बरते हैं औरंग जेवे के दच्छड निती के परड़ाम क्यों गों से वीच शुचा JEFF bypardii का समय औरंग जेब ने दच्छड बिज्याए में ब्यतीत किया पर दच्छड नितीम किया सफलता के काड मुगल सामराज्य को बहुत हानी उठानी पड़ी उसके बहुत से सैनेक तथा बहुत सारी सकतियां जो सैनेक सकतियां होती है वो यहां पर मारे जाती हैं सैने के उद्धे मारे जाते हैं second जो काड हो जाता है वो जाता है परड़ाम जो हो जाता है अपार संपत्ति खर्च हो गई धन जन की हानी के साथ-साथ मुगल सेना पर मराठो की अजयता का बहुत बुरा प्रभाप पड़ा थर्ड जो हो जाती है औरंग जेब की हिंदू विरोधी निती ने मराठो को और अधिक संगठित होने की मदद की इसे औरंग जेब की सत्रूनों की सक्ती में ब्रद्दी देखने को मिल जाती है और जो चौथा प्रड़ाम हो जाता है वो दच्छड में समराठ के ब्यस्त रहने से उत्तर भारत की विस्ता भी बिगड़ गई औरंग जेब की इस सफलता के निम्लिकित काल हो जाते है पहला जो काल देखने को मिलता है औरंग जेब की सफलता का जो बिगड़ जाती है वो भी क्या हो जाती है बिगड़ जाती है जब औरंग जेब दच्छड भारत विजय प्राप्त करना चाहता है तो बही दिरखा है उसके असफलता के कौन-कौन से काल है बहाँ पर देख लेते हैं तो पहला हो जाता है औरंग जेब सदा अपने आदमियों पर संधे करता था उसे बिसबासपात्र ब्यक्तियां मदत मिली संभव ना हो सकी तो जो भी होता था उस पर वो सक करता था इसलिए जो ब्यक्ति थे उनकी मदत एक प्रकार से 100% ही मिल पाई नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाता है उसके पुत्र उसके सदा असंतुष्ट रहते थे वो हमेशा क्या रहते थे असंतुष्ट रहते थे अता किसी ने किसी ने मन लगा कर दच्छिड में काम नहीं किया जो बाकी हो जाता है जो तीसरा काड हो जाता है वो हो जाता है मुगल सेना उस समय तक अती बिसाल हो गई थी अता दच्छड के पहाडी इलाकों में उसका चुस्ती के काम करना संभव नहीं था कह सकते हैं विसाल तो थी मगर जो दच्छड बात की जो पहाड़ियां वगएरा हो जाती है ठीक है उनमें ये एक प्रकार से सच्छम नहीं थे आगे बढ़ते हैं चौता प्रकार जो जाता है इसके विपरीत मराठा नबोद सक्ती संपन जाती थी और उनमें अपने धर्म और सांस्कृतिक की रच्छा करने का उदमे उद्सा था बस उनको क्या था उने अपनी धार्मिक सक्ती जो धर्म और सांस्क्रति के रूप में तो इस प्रकार से क्योशन नमबर हमारा 25 हो जाता है वो हो जाता है complete हमने बहुत एच्छी प्रकार से देखा बस आपको इतना ही याद करना है बाकी याद नहीं करना है एक दो बार अगर वीडियो को आपको आपको सारा के सारा याद हो जाएगा और बिल्कुल आप अच्छी प्रेकार से लिखा होगे ठीक है तो फेंट्स वीडियो को like करना है, share करना है, channel को subscribe करना है, bagl icon को press करना है अगर आपको notes चाहिए तो बिल्कुल आपको यहाँ पर पट्टी देखते हुई चल रही ना तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, हमारी site का link मिल जाएगा कि www paper hacker.in directly browser पर जाओगे तब भी आप पहुंच जाओगे ठीके बहाँ से आप कोई भी download कर सकते हो इसमें से आप जो भी चाहते हो ठीके जिसकी PDF चाहते हो apps download करोगे तो free of course आपको वहाँ पर मिल जाएंगे ठीके like करना, share करना, channel को subscribe करना, bell icon को press कर दें और डिवेशन आपके घर पर पहुंच जाएगा ठीक है तो बैट जैहन जै भारत